हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। group d का अगर आप पेपर देखो तो group d के पेपर में ऐसे क्वेश्चन आपको अक्सर मिल जाएंगे, ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे, इससे थोड़े एडवांस लेवल के भी क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। इस बार क्या हो रहा है, पुराने टाइम में भी ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते थे और इस बार भी ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो इन क्वेश्चंस में बहुत ज़्यादा टाइम ख़राब ना करके आप क्या कर सकते हो, बहुत ही शॉर्ट टाइम में इन चीज़ों को देख सकते हो। ठीक है, अभी धीरे धीरे हम बहुत सारी चीज़ों को देखने वाले हैं। यहाँ पर जैसे कि क्वेश्चन दिया हुआ है, थ्री दिया हुआ है, x plus one upon x is equal to three दिया हुआ है और x square plus one upon x square की वैल्यू पूछ रहा है, तो इसको आप डायरेक्ट फॉर्मूला से आप कर सकते हो। कैसे, अगर यहाँ पर इस तरीके से दिया है और x square plus one upon x square निकालना है तो इसका जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, एन स्क्वायर माइनस टू होता है। ठीक है, क्या होता है, n square minus two. N क्या है, जो इसके इक्वल दिया होगा वो क्या होगा, एन की वैल्यू होगी। यानी कि हम कह सकते हैं कि थ्री का स्क्वायर माइनस टू, यानी कि ये क्या हो गया, nine minus two is equal to seven. Seven क्या हो गया, ये आंसर हो गया। अब मैं कहूँ कि x plus one upon x यहाँ दिया था, x square plus one upon x square निकालना था, हमने बड़े आराम से निकाल दिया। अगर मैं कहूँ कि x minus one upon x is equal to three दिया है, अब निकालो आप x square plus one upon x square, तो कैसे निकालोगे? देखिए ऐसे क्वेश्चन में करना कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक बेसिक रूल आपको समझना है। रूल क्या है कि अगर तो प्लस और प्लस है तो फॉर्मूले में आप क्या करोगे, माइनस कर दोगे। ठीक है, फॉर्मूला जो होगा वो सेम होगा, प्लस और प्लस है तो फॉर्मूले में क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। ठीक है, यहाँ प्लस और प्लस था, फॉर्मूले में क्या हुआ, एन स्क्वायर और माइनस टू की जगह क्या हुआ, सॉरी एन स्क्वायर और टू के बीच में क्या हुआ, माइनस हुआ। अगर मैं कहूँ कि प्लस और माइनस है तो यहाँ पर आप क्या करोगे, प्लस कर दोगे। ठीक है, क्या करोगे, प्लस कर दोगे। अगर मैं कहूँ कि माइनस है प्लस है तो भी क्या करोगे, प्लस कर दोगे। माइनस है माइनस है तो भी आप क्या करोगे, प्लस कर दोगे। यानी कि हर एक केस में आपका प्लस मिल रहा है, सिर्फ प्लस और प्लस के केस में माइनस मिल रहा है। ठीक है, अगर दोनों जगह प्लस है तो बीच में माइनस लगा देना, अदरवाइज कुछ भी है उसकी जगह क्या होगा, फॉर्मूले के बीच में क्या आएगा, प्लस आ जाएगा। ठीक है, तो x, x plus minus one upon x की वैल्यू थ्री दी हुई है, x square plus one upon x square निकालना है तो फॉर्मूला आपको पता है क्या होगा, एन स्क्वायर और टू तो होगा ही, एन स्क्वायर और टू तो होगा ही, लेकिन सिंबल कौन सा होगा, साइन कौन सा होगा, माइनस प्लस के साथ क्या आ रहा है, माइनस प्लस के साथ प्लस आ रहा है, तो हम साइन क्या करेंगे, प्लस का कर देंगे। एन क्या है, एन ये जो वैल्यू दी हुई है यानी कि थ्री का स्क्वायर प्लस टू, ठीक है, ये हो गया नाइन प्लस टू यानी कि इलेवन क्या हो गया, इसका आंसर हो गया। ठीक है, इलेवन क्या हो जाएगा, इसका आंसर होगा। आई होप आपको ये चीज़ें क्या हैं समझ में आ रही होंगी। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा और देख लेते हैं। अगर यहाँ पर मान लेते हैं x minus one upon x is equal to three दिया है और बोल दिया x square minus one upon x square निकालो, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सीधे सीधे एन स्क्वायर टू तो रहेगा ही, लेकिन बीच में साइन कौन सा हो जाएगा, देखिए माइनस और माइनस, माइनस और माइनस, रिजल्ट में क्या आएगा, आप फॉर्मूले में प्लस कर दोगे तो एन की वैल्यू कितनी हो गई, यहाँ पे हो गई आपकी नाइन और ये प्लस टू यानी कि इलेवन। ठीक है, तो ये एक क्या हो गया, सीधा सीधा सा इसका आंसर निकल के आ गया। ठीक है, अब क्या पूछता है, ये तो स्क्वायर हमने देख लिया, ठीक है, क्या देख लिया हमने, स्क्वायर देख लिया। अब अगर मैं कहूँ कि कुछ ऐसा क्वेश्चन अगर पूछ ले, कैसा क्वेश्चन आप ज़रा देखिए इसको, जैसे कि क्या है, root x plus one upon root x is equal to two, और यहाँ पे फाइंड करिए x plus one upon x. अब देखिए हमने क्या किया था, x plus one upon x किया था, x और ये इस तरीके से था, कुछ दिया होता था। अब ये क्या हुआ, इसका स्क्वायर हो गया, इसका स्क्वायर हो गया, यानी x का क्या हुआ, स्क्वायर हो गया, इस x का भी क्या हुआ, स्क्वायर हो गया। अगर मैं कहूँ कि ये चीज़ यहाँ पर भी अप्लाई हो रही है और उसी फॉर्मूले को लगाकर हम इसको भी सॉल्व कर सकते हैं, तो कैसे करोगे? देखो रूट एक्स का क्या होता है, स्क्वायर x होता है, रूट एक्स का स्क्वायर क्या होता है, एक्स, एक्स होता है। तो क्या हो जाएगा, हम यहाँ पर सिंपली ये चीज़ अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, n square minus two. Minus क्यों हुआ, क्योंकि माइनस सॉरी प्लस और प्लस की जगह जो जब दोनों में प्लस आता है तो हम रिजल्ट में क्या करते हैं, जो फॉर्मूला होता है उसमें माइनस लिखते हैं। तो एन की वैल्यू कितनी है, टू है, यानी कि फोर माइनस टू और टू क्या हो गया, इसका रिजल्ट आ गया। ठीक है, तो ये भी क्या हुआ, एक बहुत ही छोटा सा लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, कई बार रूट देख के लोग ऐसे छोड़ के आ जाते हैं क्वेश्चन को, तो ऐसा करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जैसे कि मैंने बताया था x minus one upon x वाला हमने केस देख लिया है। अब अगर बोल दे आपको, अब अगर बोल दे x plus one upon x की वैल्यू कितनी दी हुई है, टू दी है, बोल रहा है x cube plus one upon x cube की वैल्यू निकालो। ठीक है, अभी तक हमने स्क्वायर का केस देखा था, अब अगर क्यूब के फॉर्म में होगा तो कैसे करोगे, इसका जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, n cube minus three n. ठीक है, माइनस क्यों, अगर प्लस प्लस होगा, रूल देखिए हर जगह वही चलेगा। कौन सा रूल चलेगा कि प्लस प्लस होगा तो माइनस होगा, बाकी हर एक केस में हम क्या करेंगे, रिजल्ट में प्लस कर देते हैं। ठीक है, जो फॉर्मूला होगा उसमें प्लस कर लेंगे, वो आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो उसका, ठीक है, या अपनी नोटबुक में नोट कर लेना। तो n cube minus three n formula होता है, एन की वैल्यू क्या है यहाँ पर, टू है, तो टू का cube minus three into two, ठीक है, ये एट हो जाएगा माइनस सिक्स, यानी कि टू क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, टू क्या हो गया, इसका आंसर हो गया। और क्या पूछ लेता है, और जैसे कि फिफ्थ नंबर का ये क्वेश्चन देखिए, ठीक है, फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर क्या है, x plus one upon x is equal to three और पूछ रहा है x cube minus one upon x cube. अब एक बात बताइए, फॉर्मूला क्या होगा क्यूब के केस में, फॉर्मूला होता है एन क्यूब और यहाँ पर थ्री एन होता है। चेंज कहाँ आता है, सिर्फ और सिर्फ साइन में। साइन किसके ऊपर डिपेंड करता है, इन दोनों के साइन में, यानी कि प्लस और माइनस जब होता है तो हम रिजल्ट में क्या करते हैं, हम हर एक केस में प्लस लेते हैं, सिर्फ प्लस प्लस के केस में माइनस आता है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, एन कितना है, थ्री है, थ्री का क्यूब हो जाएगा प्लस थ्री इंटू थ्री, ये हो गया ट्वेंटी सेवन और ये हो गया नाइन, ये क्या हो जाएगा यहाँ पर थर्टी सिक्स। तो थर्टी सिक्स क्या हो गया, इसका आंसर हो गया। ठीक है, थर्टी सिक्स क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ज़रा, नेक्स्ट क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है ये भी। अगले क्वेश्चन में आप थोड़ा सा दिमाग लगाना, पहले कोशिश करना कि खुद से सॉल्व करो, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें पूछ रहा है, ये है x, x minus three is equal to minus one दिया है। पूछ क्या रहा है, पूछ क्या रहा है, x square plus one upon x square की वैल्यू पूछ रहा है। अब इसको कैसे सॉल्व करोगे? सबसे पहले तो दिमाग ये लगाना है कि x square plus one upon x square निकालने का फॉर्मूला तो हमें पता है, लेकिन फॉर्मूला हम तब अप्लाई करते हैं जब हमें x plus one upon x या x minus one upon x की वैल्यू दी होती है, ठीक है। तो अब हमारे पास वो चीज़ तो नहीं दी है, लेकिन हमारे पास क्या है, ये एक इक्वेशन है। इस इक्वेशन को क्या हम उस फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं, कोशिश करके देख लेते हैं एक बार। तो ये क्या हो जाएगा, x minus three is equal to minus one upon x हो गया, ठीक है। x को उधर भेज दिया, x minus one upon x है तो ये प्लस का वन अपॉन एक्स इधर हो जाएगा और माइनस थ्री उधर जाएगा तो थ्री हो जाएगा। अगर मैं कहूँ x plus one upon x is equal to three आ गया, अब x square plus one upon x square बड़े आराम से आप निकाल सकते हो। तो फॉर्मूला क्या होता है, यहाँ पर भी प्लस है, यहाँ पर भी प्लस है, तो फॉर्मूले में क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो n square minus two formula होता है, एन की वैल्यू क्या है, थ्री है, तो ये क्या हो गया, ये nine minus two is equal to seven, ठीक है। क्या होगा, सेवन क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया। एक और क्वेश्चन देखिए, एक और क्वेश्चन देखिए, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, पूछे जाने की उम्मीद है कि, मतलब ये है कि आप इस तरीके के जितने ज़्यादा क्वेश्चन कर सकते हो ना, उतना ही आपके लिए बेनिफिट होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, सेवन क्या कह रहा है, रूट एक्स है plus one upon root x is equal to root six. पूछ रहा है x square plus one upon x square की वैल्यू बताओ। अब एक बात बताओ, अगर मैं कहूँ कि डायरेक्टली आप इस तरीके से निकाल सकते हो तो नहीं निकाल पाओगे। क्यों नहीं निकाल पाओगे? क्योंकि यहाँ पर रूट एक्स दिया है, रूट एक्स का स्क्वायर करोगे तो एक्स आएगा, ठीक है। तो हम इस इक्वेशन से, इस इक्वेशन से हम क्या कर सकते हैं, x plus one upon x की वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है। क्योंकि अगर स्क्वायर, इसका स्क्वायर करो, रूट एक्स का स्क्वायर करोगे तो एक्स आएगा, ठीक है। तो x plus one upon x की वैल्यू क्या हो जाएगी, एन स्क्वायर माइनस टू, ठीक है। क्या हो जाएगा, एन स्क्वायर माइनस टू। तो एन क्या है यहाँ पर, रूट सिक्स है, रूट सिक्स का स्क्वायर माइनस टू यानी कि six minus two is equal to four, ठीक है। तो फोर क्या हुआ, ये आ गई आपके पास x plus one upon x की वैल्यू आ गई। लेकिन आपको निकालना क्या है, x square plus one upon में एक्स स्क्वायर। तो x square plus one upon x square निकालोगे तो अब इसके थ्रू क्या कर सकते हो आप, फिर से वही फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हो, कौन सा, एन स्क्वायर माइनस टू वाला। माइनस क्यों लगा, क्योंकि प्लस प्लस है, ठीक है। तो एन, एन की वैल्यू क्या है यहाँ पर, अब ये वाला फोर रखेंगे ना कि ये रूट सिक्स लिखेंगे, ठीक है। तो फोर का स्क्वायर माइनस टू, ये सिक्सटीन माइनस टू यानी कि फोर्टीन क्या हो गया, ये आंसर हो गया, ठीक है। फोर्टीन क्या होगा, इसका आंसर होगा। तो ऐसे क्वेश्चन आपको देखो पढ़ना बहुत ज़रूरी है क्योंकि एग्जाम में पूछा जा रहा है ऐसा क्वेश्चन, ठीक है। अगर एक भी क्वेश्चन अगर ऐसा फंस जाता है पाँच दस मिनट की वीडियो से तो ये आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ है, है ना। तो चलिए ठीक है, आज के लिए फ़िलहाल बस इतना ही। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much for watching.